Hello friends, I am making video for uh, class 10 SS. Uh, I want to help the students during lockdown. I hope you will like. तो देखिए आपका क्लास टेन जो एसएस है सबसे पहले हम ज्योग्राफी को लेते हैं और अगर हम सिलेबस की बात करते हैं तो इसमें आपके सेवन चैप्टर्स हैं। First is resources and development, second is forest and wildlife resources, third is water resources, fourth is agriculture, fifth is mineral and energy resources, sixth is manufacturing industries, and last one is lifeline of national economy. We will read all the chapters one by one. We will discuss every concept of the every chapter. I hope you will like. So let's start our first chapter, resources and development. देखिए चैप्टर फर्स्ट, क्लास फर्स्ट, या you can say that first chapter first part, resources and development, कि जो साधन हैं और जो विकास हैं वो कैसे एक दूसरे से संबंधित हैं। तो first of all this video will be in both languages, English and Hindi. तो देखिए हम समझते हैं कि रिसोर्सेज यानी कि साधन क्या होते हैं एंड डेवलपमेंट और विकास क्या होता है, यानी कि साधन और विकास दोनों एक दूसरे से कैसे जुड़े हैं। फर्स्ट इज रिसोर्सेज, कि साधन क्या है। Anything which is complete our need is called resources, कि कोई भी चीज़ जो हमारी ज़रूरत को पूरा करती है वो साधन है। जैसे स्कूल जाने के लिए स्कूल बस, खाना खाने के लिए आपके पास जो भी रॉ मटेरियल है, सब्जी बनाने के लिए आपके पास वेजिटेबल्स हैं, कोई भी चीज़ जो आपकी ज़रूरत को पूरा करती है वो साधन है। फिगर आउट करते हैं, देखिए फिगर वन, यानी कि ये जो फिगर बनाया है दैट इज़ फिगर वन, कि एक इंसान ह्यूमन बीइंग कि जो साधन है जिनकी ज़रूरत हमें है उनको हम कैसे यूज़ करते हैं, इसके तीन पार्ट्स हैं। First is environment, second in technology, third is institution. देखिए जो ह्यूमन बीइंग है कि एक जो मानव है, इंसान है, वो एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट यानी कि जहाँ पर वो रहता है उसके आसपास जो चीज़ें हैं उनसे इंटरेक्ट करता है, तो एनवायरनमेंट से वो रिसोर्सेज प्राप्त करता है। सेकंड इज़ टेक्नोलॉजी, कि एनवायरनमेंट से जो रिसोर्सेज प्राप्त हुए हैं, जो साधन उसको प्राप्त हुए हैं, वो टेक्निकली कि तकनीक के साथ मिल करके इंस्टीट्यूशन किसी जगह पर, वर्क प्लेस पे, कोई वर्कशॉप है, कोई फैक्ट्री है, कैसे उसको प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करके अपनी ज़रूरतों को पूरा करता है। Means we can say that human being जो रिसोर्सेज हैं, जो साधन हैं, उनको यूज़ करते हैं, तो उसके तीन पार्ट्स हैं, एनवायरनमेंट, टेक्नोलॉजी एंड इंस्टीट्यूशन।
Also we can say that human being also a component of resources कि जो मानव है वो अपने आप में एक साधन है। देखिए, हम किसी की हेल्प करते हैं तो हम खुद से एक साधन है। किसी दूसरे इंसान का हम काम करवाने में हेल्प करें तो we are also a resources तो we can say that human being is also a component of resources अब देखिए, हमने पढ़ा कि साधन क्या है। कोई भी चीज़ जो हमारी ज़रूरत को पूरा कर रही है वो साधन है। इसके बाद कि साधन तो है, ज़रूरतें पूरी हो रही हैं वो साधन है, लेकिन साधन कितने टाइप्स के होते हैं कि साधन कौन से कौन से साधन होते हैं? बहुत सारे टाइप के साधन हैं, उनको हम क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे? तो देखिए, next is classification of resources कि जो साधन है हमारे उनको हम कैसे बांटेंगे। तो we can classify of resources of on four types कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं उनको हम चार पार्ट्स में बांट सकते हैं, यानी कि हमारे पास जितने भी संसाधन हैं उनको पढ़ने के लिए हम उसको चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं। First is base of origin. Origin मतलब उद्भव, कि जो उद्भव है, जो ओरिजिन है कि प्रोडक्ट कहाँ से ऑब्टेन कर रहे हैं उसके आधार पर दो तरह के ओरिजिन होंगे। इन सबको हम वाइडली आगे पढ़ेंगे। Second is on the base of existability. Existability existability mean स्थायित्व के आधार पर कि कौन सी चीज़ है, कौन सा जो रिसोर्सेज है उसको हम कैसे बना सकते हैं, कैसे यूज कर सकते हैं और वो कितने समय के लिए एग्जिस्ट करेगा। थर्ड है बेस ऑफ ओनरशिप। ओनरशिप देखिए, ओनर कि मालिकाना हक, कि किसी चीज़ पर किसका हक है, उसके आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होंगे। And last is base of status of development, कि हमने जो विकास किया है, जहाँ तक हम पहुँचे हैं, उसके आधार पर जो साधन है वो कितने तरह के होंगे। तो देखिए, क्लासिफिकेशन ऑफ रिसोर्सेज, जो संसाधन है वो चार तरीके से हम उसको डिवाइड कर सकते हैं। First is base of origin, second is base of accessibility, third is base of ownership and fourth is base of status of development. तो देखिए, सबसे पहले पढ़ते हैं बेस ऑफ ओरिजिन, यानी कि उद्भव के आधार पर हमारे जो संसाधन हैं वो दो तरह के हैं। First is biotic and second is abiotic. Biotic जैविक, अबायोटिक अजैविक। तो देखिए, बायोटिक रिसोर्सेज क्या होते हैं? These type of resources we obtained from biosphere, we can say that nature, कि ऐसे साधन जो हमें हमारे जैवमंडल से, हमारी प्रकृति से हमें प्राप्त होते हैं वो बायोटिक होते हैं, उनको हम जैविक कहते हैं। जैसे फ्लोरा है, फन्ना है, कोई भी नेचुरल थिंग है, पेड़ पौधे हैं, वनस्पति हैं, वो सारी चीज़ें आपकी बायोटिक रिसोर्सेज में काउंट होती हैं।
Next is abiotic resources अजैविक। अजैविक मीन्स जो चीज़ें नॉन लिविंग्स होती हैं, ठीक है? तो ऐसे संसाधन जो नॉन लिविंग होते हैं वो आपके अबायोटिक रिसोर्सेज होते हैं। These type of resources composed of non living things are called abiotic resources. Non living जैसे मेटल है, रॉक्स हैं, यानी कि जो चीज़ें क्या नहीं करती, खुद से बढ़ती नहीं हैं, खुद से सांस नहीं लेती हैं, खुद से चलती फिरती नहीं हैं, वो नॉन लिविंग्स हैं और वो चीज़ें आपकी अबायोटिक रिसोर्सेज में काउंट होती हैं। थर्ड है आपका on the base of existability. Existability हमने पढ़ा था स्थायित्व, कि कोई चीज़ कितने समय तक रुकती है, यानी कि रुकने का मतलब क्या है कि हम उसको कितना यूज़ करते हैं और वो फ्यूचर में कब तक हमारा साथ देती है। तो देखिए इसके आधार पर दो टाइप हैं। First is renewable resources, R indicate to the resources. Second is non renewable resources, means renewable resources re again new नया, एबल योग्य, कि ऐसी चीज़ें जिनको यूज़ करने के बाद हम दोबारा से उनको रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, वो आपके रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं। नॉन रिन्यूएबल, नॉन मैंने नहीं, means indicate to the negative sign, कि ऐसी चीज़ें, ऐसे संसाधन, ऐसे प्रोडक्ट जिनको आप रिसाइकिल नहीं कर सकते, वो हैं आपके नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। देखिए रिन्यूएबल, रिन्यूएबल जो वर्ड्स है इसको पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, री प्लस न्यू। री का मतलब होता है अगेन और न्यू का मतलब न्यू और एबल, एबल का मतलब है योग्य। तो which resources we can reproduce with the help of technical process, कि ऐसी चीज़ें जिनको किसी तकनीकी प्रोसेस के ज़रिए, किसी फैक्ट्री के ज़रिए, किसी वर्कशॉप के ज़रिए, किसी केमिकल प्रोसेस के ज़रिए, कोई मशीनरी है उसके ज़रिए, कैसे भी करके हम उसको जब रीयूज़ करने के लिए बना लेते हैं तो वो हमारे रिन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं। लाइक सोलर एनर्जी है, वाटर है, वाइल्ड लाइफ है, इस तरह की चीज़ें हैं वो हमारे रिन्यूएबल रिसोर्सेज में काउंट होते हैं। Second part is non renewable. देखिए वर्ड्स को ही डिवाइड कर लेते हैं, समझना आसान हो जाएगा। नॉन नहीं, री अगेन, न्यू न्यू, कि जो चीज़ें दोबारा से नहीं बनाई जा सकती, यानी कि जो नॉन रिन्यूएबल है इसमें ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं बना सकते। यहाँ पर जो हम आपके संसाधन या रिसोर्सेज यूज़ करते हैं डिपेंड करता है कि आप उसको कितना यूज़ करते हैं। Which type of resources we can not again reproduce, कि बहुत ईजीली जिसको हम दोबारा नहीं बना सकते वो रिन्यूएबल में काउंट होते हैं। जैसे आपके फॉसिल फ्यूल्स हैं, पेट्रोल है, डीजल है, मेटल जो आपके गोल्ड है, कोई भी जो मेटल है आपकी, उनको आप बहुत आसानी से रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते।
नेक्स्ट है आपका on the base of ownership. Ownership means हमने कहा था कि मालिकाना हक, ओनर किसी चीज़ का मालिक, कि किसी संसाधन पर किसका अधिकार है, उसके आधार पर हमारे जो संसाधन हैं वो चार तरह के हैं। First is individual, second is community, third is national and fourth is international. Individual व्यक्तिगत, कि जिस पर किसी एक इंसान का हक है, जैसे हमारा मकान, हमारा प्लॉट, हमारी गाड़ी, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो हमारी इंडिविजुअल व्यक्तिगत संसाधनों में काउंट होते हैं। Second is community resources, community group समूह, मेंबर ऑफ कम्युनिटी, कि ऐसे साधन जो किसी समूह के द्वारा बनाए गए हैं और समूह के लिए ही हैं। तो जो कम्युनिटी है यानी कि जो सामूहिक जो संसाधन है उसमें देखिए क्या क्या आ सकता है। सामूहिक जो इसमें आपका जैसे पार्क हो गया, बस स्टैंड हो गया आपका, ठीक है, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आपके कम्युनिटी रिसोर्सेज में काउंट होते हैं। थर्ड है नेशनल रिसोर्सेज। नेशनल राष्ट्रीय, राष्ट्रीय मतलब किसी एक देश की पर्टिकुलर बाउंड्री की बात हम कर रहे हैं। जैसे हमारा इंडिया है, बिलोंग टू द नेशन, कि हमारी पर्टिकुलर की इंडिया की जो, देखिए जो हमारा इंडिया है, I will try to make it, देखिए ऐसा हमारा इंडिया दिखता है। तो इंडिया की जो बाउंड्री है, इस बाउंड्री के अंदर जो संसाधन है, इस बाउंड्री के अंदर जो रिसोर्सेज हैं वो हमारे हैं, उस पर भारत सरकार का अधिकार है, तो वो होंगे आपके नेशनल रिसोर्सेज। लाइक कि भारत में किन किन चीज़ों का उत्पादन होता है, तो हम उसको कैसे यूज़ करेंगे, स्टोर करेंगे, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करेंगे, नहीं करेंगे, वो सब। और लास्ट वन है आपका इंटरनेशनल रिसोर्सेज, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, यानी कि इंटरनेशनल लेवल की बात करते हैं जो एक्सक्लूसिव हैं और हमारी अर्थव्यवस्था से संबंधित भी हैं। लाइक जैसे देखिए ओशियन होते हैं, तो जो ओशियन है वहाँ से हमारा जो सामान है वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है, तो ये जो साधन है वो आपके इंटरनेशनल के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब एक से ज़्यादा देशों का अधिकार उस चीज़ पर होता है, वो भी किसी रूल के द्वारा। तो देखिए बेस ऑफ ओनरशिप की हमारी जो मालिकाना हक है उसके आधार पर हमारे जो संसाधन हैं वो चार तरह के हैं, individual, community, national, international. And the last one is on the base of development. Development mean विकास। विकास के आधार पर आपके जो रिसोर्सेज हैं वो चार टाइप के हैं, कि हमारे जो साधन हैं वो चार तरह के हैं। First is potential, second is developed and third is stock and fourth is reserve. तो पोटेंशियल देखिए, पोटेंशियल का मतलब क्या है कि कोई चीज़ आपके ज्योग्राफिकल रीजन में तो है लेकिन आप उसको प्रॉपरली यूज़ नहीं कर पा रहे, या है आपको पता नहीं है और आप उसका यूज़ नहीं कर पा रहे। तो we can say that potential resources mean which type of resources available in our area but not in use.
Second is developed resources depend on quality and quantity. Means developed कि हमें विकास करना है, कैसे करेंगे कि हमारे पास जो साधन है उनकी क्वालिटी क्या है। क्वालिटी मतलब कि वो कितने अच्छे संसाधन हैं, उनका कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं। क्वांटिटी, उनकी मात्रा कितनी है। तो हमारा जो विकास है depend on both things, quality and quantity. Next is stock. Stock होता है भंडार, किसी चीज़ को स्टोर करके रखना। We have resources but don't know how can use. थोड़ा सा मिस्टेक हो गया राइटिंग में। स्टॉक, वी हैव रिसोर्सेज कि हमारे पास साधन तो हैं, but don't know how can use, कि हमें उनका यूज़ कैसे करना है। जैसे देखिए एग्जाम्पल ले लेते हैं, water, H two O, hydrogen and oxygen. तो हम जो हाइड्रोजन है इसका इस्तेमाल सही तरीके से नहीं करते हैं। लास्ट इज रिजर्व. रिजर्व का मतलब क्या होता है? बचाना, संरक्षण करना, स्पेशली स्टॉक फॉर फ्यूचर, कि हम जब चीज़ों का संग्रहण करते हैं तो किस लिए करते हैं? ताकि फ्यूचर में हमारे काम आए। जैसे देखिए आप जो पैसा बचाते हैं, बैंक में जमा कराते हैं, उसका मतलब क्या है कि हमें जब भी ज़रूरत होगी तो हम उसको निकाल के यूज़ कर लेंगे। रिजर्व हुआ एक टाइप से। इसी तरीके से अगर हम रिसोर्सेज की बात करते हैं तो उनको भी हम स्टॉक करके रखते हैं, तो किस लिए? फ्यूचर जनरेशन के लिए। तो उनमें देखिए आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो क्या है? वाटर। वाटर जैसे देखिए हम डैम बनाते हैं और वहाँ पर जो पानी स्टोर होता है तो उसको हमें जब भी ज़रूरत पड़ती है तो हम उसको यूज़ कर सकते हैं, मतलब यूज़ इंडिविजुअली नहीं, with the help of government. Forest, कि हमारे जो जंगल हैं उनको हमारी जो सरकार है, जैसे नदियों का संरक्षण है, एन आर सी पी, इस तरह की जो योजनाएं हैं, गंगा एक्शन प्लान, और कि जो फॉरेस्ट हैं वो कितने प्रतिशत भूभाग पर होने चाहिए, वो सब चीज़ें वो आपके रिजर्व्स में आते हैं। तो I hope you will understand the base of development, potential, developed, stock and reserve. Thank you. इससे आगे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास सेकंड में। Thank you.